Hey guys, welcome back to my channel. मैं कंचन और मैं आज बना रही हूँ AfghaniChicken. तो चलिए रेसिपी को देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने 700 ग्राम चिकन लिया हुआ है। चिकन के लेग पीसेस को मैंने कट कर लिया है ताकि इसमें जो भी हम मैरिनेट करें चिकन के अंदर तक जा सके। तो यहाँ पे चिकन में मैंने हाफ नींबू का रस ऐड कर दिया है। नींबू के रस को हम अच्छे से चिकन के साथ मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने काजू और बादाम भी लिया हुआ है जिसे मैंने भिगो लिया है। और यहाँ पे बादाम का मैंने छिलका उतार लिया है। और यहाँ पे एक मैंने मिक्सर जार लिया हुआ है, इसमें मैंने दो चम्मच मलाई डाला है घर का। और ये जो बादाम और हमारे काजू है उसको भी हम मिक्सर जार में ऐड कर देंगे। और इन सब का हमें एक पेस्ट रेडी करना है। तो थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसका पेस्ट रेडी कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है दही। दही को हम चिकन में यूज़ करेंगे, जो हम चिकन को पकाने टाइम यूज़ करेंगे। तो AfghaniChicken बनाने के लिए मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए गैस पे रखा है। यहाँ पे मैंने डाला है सरसों का तेल। तेल को हम अच्छे गर्म होने देंगे। और यहाँ पे मैंने लिए हैं गरम मसाले, दालचीनी, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, जावित्री, स्टार फ्लावर, जीरा, गोलकी और एक तेज़पत्ता। इन सबको हम तेल के साथ मिलाकर फ्राई कर लेंगे। और बस यहाँ पे हम कद्दूकस किया हुआ हम यहाँ पे ऐड करेंगे प्याज। प्याज को आप एकदम बारीक काट लें या फिर उसे कद्दूकस करके आप ले सकते हैं। प्याज का आप हल्का हल्का दरदरा पेस्ट भी ले सकते हैं। तो प्याज को हम अच्छे से तेल के साथ मिला के फ्राई करेंगे जब तक ये ट्रांसपेरेंट और हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। यहाँ पे मैं एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हम प्याज के साथ मिला लेंगे। यहाँ पे चार हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ, इसे भी हम मिला लेंगे। मसाले के नाम पे हम इसमें हम ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करेंगे। तो बस यहाँ पे हम ऐड कर देंगे चिकन को और चिकन को हम इसी प्याज के साथ मिलाते हुए फ्राई करेंगे। हम इसे बहुत ही कम मसालों में एकदम बहुत ही टेस्टी AfghaniChicken बनाएंगे। तो चिकन को भी हमने अच्छे से मसाले के साथ मिला लिया है और इसे हम अच्छे से लो फ्लेम पे ही फ्राई करते हुए बनाएंगे। ये चिकन हमारा लो फ्लेम पे ही बनता है, तो हल्का सा मीडियम और लो फ्लेम पे ही इसे हम पकाएंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ टेस्ट के लिए नमक। तो एक टीस्पून मैंने नमक ऐड कर दिया है। नमक को भी हम अच्छे से मिला देंगे। और नमक को हम मिला लेने के बाद इसे हम चार पाँच मिनट तक ढककर पकाएंगे लो फ्लेम पे। इसे ढक्कन हटाकर हम फिर से इसे मिलाकर और पाँच छः मिनट तक फ्राई करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही।
और यहाँ पे ये जो मैंने दही रखा था फेंट के, दही को ऐड कर दिया है। दही के साथ भी इसे हम मिलाकर फ्राई करेंगे। दही जब हम ऐड करेंगे, फ्लेम को हम लो रखेंगे। अब इस टाइम पे थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, अगर आपका चिकन फ्राई नहीं हुआ है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा पानी हमें इसमें ऐड नहीं करना है। जो हमने दही डाला है, दही के पानी से ही इसे हमें पकाना है। तो बस यहाँ पे और चार पाँच मिनट के लिए हम ढक कर इसे पकाएंगे लो फ्लेम पे, ताकि ये दही के साथ अच्छे से कोट हो जाए और ये हमारा चिकन अच्छे से पक सके। तो बस यहाँ पे ढक्कन हटा के हम इसको मिला लेंगे और फिर इसी तरह हम चार पाँच मिनट तक मिलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पे इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैं ड्राई रोस्ट किया हुआ घर का गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे एक जायफल है, जायफल को भी मैं थोड़ा सा घिस के ऐड कर दूँगी। तो बस इन दोनों को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी तरह मिलाते हुए हम लो फ्लेम पे इसे चार पाँच मिनट तक हम और फ्राई करते जाएंगे। थोड़ा टाइम लगेगा इसको फ्राई करने में, क्योंकि इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे, हमने जो दही ऐड किया है उसी से हम इसको फ्राई करेंगे। तो ये हमारा चिकन अच्छे से पक चुका है और यहाँ पे थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम है क्योंकि यहाँ पे लाइट कट चुकी थी। तो बस यहाँ पे हम हमारा जो पेस्ट हमने रेडी किया था मलाई और काजू बादाम का, ये पेस्ट को हम ऐड कर देंगे और इसको हम इस पेस्ट को भी हम मिलाकर फ्राई करेंगे पाँच छः मिनट तक लो फ्लेम पे। AfghaniChicken के लिए ये जो हमारे ड्राई फ्रूट के पेस्ट है, ये हमारा सबसे मेन इंग्रेडिएंट होता है। देख सकते हैं कितना ही सुंदर चिकन हमारा देखने लग रहा है। तो पेस्ट की कटोरी में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे हम अच्छे से ऐड कर दिए हैं धोकर, और ये काफ़ी थिक हो चुकी है, देख सकते हैं। और ये AfghaniChicken हमारा ड्राई ही रहता है, इसमें थोड़ा सा आप ग्रेवी रख सकते हैं क्योंकि बाद में ठंडा होने के बाद ग्रेवी एकदम ड्राई हो जाती है। इसमें थोड़ा सा आप ग्रेवी रख सकते हैं और अगर गर्मा गर्म खा रहे हैं तो परफेक्ट है ये चिकन हमारा। तो बस ये AfghaniChicken या फिर ShahiChicken कोरमा हमारा बन के रेडी है। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो रेसिपी कैसी लगी है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और इसी तरह आगे वीडियो देखने के लिए बेल बटन को भी आप हिट ज़रूर कीजिए। तो मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care yourself, love you, love you all, thank you, thanks for watching.